जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, उस स्थिति में गर्मी की शिकायत में आप शीशम के कुछ पाँच सात पत्तियों को तोड़ करके और उसको पीस करके उसमें पानी मिला करके, मिश्री मिला करके शरबत की तरह से आप उसका सेवन कर सकते हैं। तो एक यह बहुत ही बहुत ही अच्छी औषधि है गर्मी के लिए, गर्मी से संबंधित रोगों के लिए। एक घटना मुझे स्मरण हो आती है, हम लोग राजस्थान में शिविर लगा रहे थे, आज से लगभग यह कोई पंद्रह साल पहले की घटना है। तो जब शिविर लगा रहे थे वहाँ पर एक सज्जन, गांव के सज्जन आए। उन्होंने कहा कि मेरी पत्नी को बहुत ज़्यादा ओवर ब्लीडिंग की शिकायत थी, वो बहुत दिन से, बहुत महीनों से बिस्तर में पड़ी हुई थी, बहुत डॉक्टरों को भी दिखाया, कई बार हमने ब्लड भी चढ़ाया पर वो ठीक नहीं हो पाई। फिर बाद में एक सज्जन आए, उन्होंने कहा कि इसको ये दवाई दे दो और वो पत्नी ठीक हो गई। हमने कहा वो क्या दवाई थी? तो उन्होंने हमें खेत में ले जा कर के इस शीशम के वृक्ष को दिखाया। तो उन्होंने बताया उस समय से हम नियमित रूप से इसका प्रयोग लगभग आज तक हम समझते हैं कि हजारों लोगों के ऊपर करा चुके हैं और आस्था चैनल के माध्यम से श्रद्धेय स्वामी जी के मुखारविंद से लगभग लाखों लोगों ने इसको अपनाया होगा। तो यह बहुत शीतल होता है। हम कहते हैं कि इस शीशम के पत्तों को घोट करके पिएं तो सर्दी का मौसम है तो थोड़ा काली मिर्च मिला लें। अभी कुछ दिन पूर्व की घटना है, राजस्थान के ही एक सज्जन थे, कहने लगे कि मुझे कि रुक रुक करके पेशाब होने की शिकायत थी, मैंने शीशम के पत्तों का सेवन किया और अभी भी लगभग पाँच छः साल से करता हूँ और मेरी जो पेशाब की परेशानी है बिल्कुल ठीक है। निश्चित रूप से वह मूत्रकृच्छ्र में जो रुक रुक करके पेशाब होता है, खुल करके पेशाब नहीं होता है, उसके लिए यह एक बहुत ही दिव्य औषधि है। उसके साथ साथ में उन्होंने दो लाइनें और लिखी थी। उन्होंने कहा कि स्वामी जी आप कहते हैं कि शीशम के पत्ते यदि सर्दी में ज़्यादा पियोगे तो ठंडे हो जाओगे, मैंने कभी काली मिर्च नहीं मिलाया और शीशम के पत्तों को सर्दी में भी पिया पर मैं ठंडा नहीं हुआ, आज तक ठीक हूँ। तो बहुत अच्छी बात है। यदि आपकी प्रकृति बहुत ज़्यादा गर्म वाली है, पित्त वाली है, तो हो सकता है कि इसकी सर्दी से आपको कोई परेशानी ना हो, पर यदि कोई कफ प्रकृति वाला ले लेगा तो मैं समझता हूँ कि सर्दी में शीशम के पत्तों के सेवन के लिए ज़रूर काली मिर्च मिला करके लेनी चाहिए और इससे ज़्यादा सर्दी लगती है तो मात्रा थोड़ी कम कर देनी चाहिए। इतनी ही सावधानी की आवश्यकता है।